हेलो डियर फ्रेंड्स तो नई सीरीज़ के एक नए वीडियो के साथ आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत मेरे चैनल पे। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम सबसे पहली जो बेसिक एक्सरसाइज है, यानी कि harmonica के ऊपर मूव करना तो डिफरेंट नोट्स को प्ले करना तो उसको हम आज सीखेंगे, आज उसको स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स लास्ट जो मेरा वीडियो था उसमें मैंने आपको सिंगल क्लियर नोट जो था वो बजाने के लिए आपको बताया था कि कैसे बजाना है, वो सिखाया था आपको। तो उसमें कुछ एक मैंने आपको बातें बताई थी कि आप फिंगर्स के साथ कवर करके बाकी होल्स को, जो होल को प्ले करना है उसको बजा सकते हैं, या फिर रबर बैंड मेथड था। तो उसमें एक और चीज़ मैं प्रीवियस वीडियो में ऐड करना चाहूँगा, क्योंकि बहुत से लोगों को ये दिक्कत हो रही थी कि वो अपने लिप्स को होल के साथ मैच नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके लिए मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल ये देता हूँ कि जैसे अगर आपने कोई बैलून को फुलाना हो तो वो वाली जो पोजीशन है आपके लिप्स की, तो जैसे आप उसको फूंकते हैं तो वही पोजीशन कुछ आपकी harmonica पे सिंगल नोट प्ले करने के लिए रहनी चाहिए। तो ये एक दो चीज़ें आप अपने ध्यान में रखें। या विस्लिंग की जैसे मैंने बात की थी कि विसल करते समय जैसे आप अपने लिप्स की पोजीशन रखते हैं तो कुछ उस तरह से आपने उसको प्ले करना है। बाकी पेशेंस की बात है, अगर अभी नहीं भी बज रहा, प्रैक्टिस मत छोड़िए, प्रैक्टिस करते रहिए। धीरे धीरे आपकी प्रैक्टिस के साथ ये जो चीज़ है बहुत आसानी से आपसे बजनी स्टार्ट हो जाएगी। आज के इस वीडियो में हम होल टू होल मूव करेंगे और जो सबसे बेसिक एक्सरसाइज है, हालांकि है तो बेसिक है, बट आप बट आप वीडियो मेरा ज़रूर देखिए, क्योंकि इसमें मैं दो इम्पॉर्टेंट बातें बताऊंगा आपको। पहली बात, जिन लोगों ने, बहुत से लोग जो हैं 24 होल्स harmonica पहले प्ले करते हैं या बहुत अरसे से कई सालों से प्ले कर रहे हैं, तो अगर वो 12 होल पे स्विच कर रहे हैं तो उनको क्या प्रॉब्लम फेस होगी। हालांकि इसके ऊपर मेरा एक बहुत डिटेल्ड वीडियो है, अभी आज मैं इसमें इतनी डिटेल में बात नहीं करूंगा आज के वीडियो में। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में देख के आप ज़रूर आप उस वीडियो को देखिए, आपको पता चलेगा कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स जो हैं डिटेल में मैंने वो पूरा समझाया है अगर आप 24 होल से 12 होल पे स्विच करते हैं। और दूसरी बात, harmonica का जो बेसिक लेआउट है थोड़ा सा वो आप लोगों को पता होना चाहिए। अब मैं जो भी वीडियोस बनाऊंगा इस सीरीज में, मैं अज्यूम करूंगा कि आप सभी के पास एक 12 होल harmonica है। तो ये 12 होल harmonica को आपने चार-चार होल्स के तीन पार्ट्स में आपने बांट दिया, जिनको कि हम ऑक्टेव बोलते हैं। और मैं जो आपको एक्सरसाइज आज बता रहा हूं, मेनली हम उसको फिफ्थ होल से लेके एट्थ होल तक प्ले करेंगे। तो मिडल वाला ऑक्टेव जो है, मिडल वाले चार नोट्स जो हैं, उनको हम प्ले करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें एक चीज आपने ध्यान में रखनी है कि जो फिफ्थ होल है, फिफ्थ होल का ब्लो जो है वो सा है और फिफ्थ होल का ड्रॉ जो है वो रे है। अब यहाँ पे जो लोग, जैसा कि मैंने पहले बताया, 24 होल से स्विच करते हैं इस harmonica के ऊपर, उनको एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि 24 होल harmonica का कुछ लेआउट इस प्रकार का है कि उसमें आपको हर एक होल में एक ही नोट जो है वो मिलेगा। तो अगर आप सा एक होल में ब्लो करके बजा रहे हैं तो रे के लिए आपको नेक्स्ट होल पे जाना पड़ेगा, रे के बाद गा के लिए आपको नेक्स्ट होल पे जाना पड़ेगा, उसी प्रकार गा से मा के लिए नेक्स्ट होल पे जाना पड़ेगा। जबकि इस harmonica में क्या है, सा और रे आपको एक ही होल में मिलेंगे, उसी प्रकार से गा और मा एक होल में मिलेंगे, पा और धा एक होल में मिलेंगे, नी और फिर से सा वो आपको एक होल में मिलेंगे। तो फिफ्थ होल में कहने का मतलब क्या है, जब सा के बाद आप रे बजा रहे हैं तो आपको harmonica की पोजीशन बिल्कुल भी चेंज नहीं करनी, सिर्फ उसी होल में ब्लो की बजाय ड्रॉ करना है। फिर गा बजाने के लिए आपको एक स्टेप harmonica लेफ्ट में लेना है, फिर ब्लो करना है <clears throat> तो गा मिलेगा, ड्रॉ करेंगे तो मा। उसी प्रकार से पा और धा वो आपको मिलेगा सेवंथ होल में। अब इसके बाद एक यहाँ पे छोटा सा ट्विस्ट है जो कि आप सभी को पता होना चाहिए, वो ये है कि एट्थ होल में जहाँ पे नी और सा है तो वहाँ पे आपका ब्लो और ड्रॉ जो है वो रिवर्स हो जाएगा। तो जैसे सा ब्लो रे ड्रॉ, फिर गा ब्लो मा ड्रॉ, पा ब्लो धा ड्रॉ। अब धा के बाद नी ड्रॉ है और फिर से सा जो है एट्थ होल में वो ब्लो होगा। तो ये एक दूसरा पॉइंट जो मैंने बताया था कि बहुत आपको ध्यान रखने वाली ये बात है, सा रे गा मा पा धा नी सा, यहाँ पे आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और खास तौर पे इस जगह पे 24 होल में harmonica में, क्रोमेटिक harmonica में आप फील करेंगे कि यहाँ पे आपको थोड़ी सी मुश्किल का सामना करना पड़ता था, तो वो मुश्किल 12 होल में एलिमिनेट हो जाएगी। बट आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि यहाँ पे नी जो है वो ड्रॉ नोट है और सा जो है वो ब्लो नोट है। तो ये एक बात होगी। दूसरा इसका लेआउट मैंने आपको बता दिया। मिडल होल का जो लेआउट है वही same layout first octave, middle octave का जो लेआउट है वही फर्स्ट ऑक्टेव और थर्ड ऑक्टेव सेम रहेगा, यानी कि first hole blow is सा, first hole draw is रे, सेकेंड होल ब्लो is गा, सेकेंड होल ड्रॉ is मा। उसी प्रकार से पा धा थर्ड होल में, और नी ड्रॉ फोर्थ होल में, एंड सा जो है ब्लो फिर से वो आ जाएगा फोर्थ होल में, बट उसके बाद फिर से सा जो है फिफ्थ होल में दोबारा से आपको एज ब्लो नोट मिलेगा। तो आपको इंडिपेंडेंट इन ऑक्टेव्स में आपको सारे गामा की प्रैक्टिस करनी है। अभी मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके बताऊंगा सारे गामा प्ले करना मिडल ऑक्टेव में, यानी कि फिफ्थ होल ब्लो से मैं स्टार्ट करूंगा। और आपने खास तौर पे जो मेरे harmonica की मूवमेंट्स हैं आफ्टर एवरी टू नोट्स, उनको आपने ध्यान से नोटिस करना है, क्योंकि जैसा मैंने बताया 24 होल में आपको हर एक नोट के लिए harmonica मूव करना पड़ेगा। बट यहाँ पे क्या है, सा और रे एक होल में मिलेंगे, फिर गा और मा के लिए आपको एक स्टेप मूव करना पड़ेगा, उसके बाद पा और धा के लिए एक स्टेप मूव करना पड़ेगा, उसी प्रकार से नी और सा दोबारा से एक स्टेप आपको मूव करना पड़ेगा। तो भी स्टार्ट करता हूं। तो आपने देखा दो नोट्स एक ही होल से, फिर एक स्टेप मूव, फिर दो होल्स एक ही, दो नोट्स एक ही होल में, फिर एक स्टेप मूव। थोड़ा सा आपको एक बार दोबारा से बजा के दिखाता हूं। अभी वापस। तो ये वाली जो मूवमेंट है इसको आपने इस प्रकार से प्रैक्टिस करना है कि जब भी आप होल शिफ्ट करते हैं तो सिंगल क्लियर नोट की आवाज़ जो है वो आनी चाहिए। शिफ्टिंग में प्रॉब्लम होती है कि साथ वाले नोट्स जो हैं, क्योंकि अगर आप प्रॉपर स्टेप नहीं लेंगे, अगर स्टेप कम होगा तो पीछे वाले नोट की आवाज़ आएगी, अगर आप ओवरशूट कर गए, स्टेप ज़्यादा हो गया तो नेक्स्ट वाले नोट की आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी। ये चीज़ आपने प्रैक्टिस करनी है। अभी इसीलिए मैं आपको जो <clears throat> अलंकार हैं या एक्सरसाइजेज हैं वो नहीं बता रहा, बिल्कुल धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूं, बिल्कुल ग्राउंड लेवल से बेसिक से स्टार्ट करते हुए। तो जब आप सिंगल क्लियर नोट बजाने लग जाएं बिना किसी मतलब रुकावट के, तो फिर आज की जो एक्सरसाइज है उसको आपने धीरे धीरे बजाना है। बहुत ज़्यादा अभी जल्दबाजी नहीं करनी। मैं वीडियो जो है अभी फॉर the time being इसीलिए थोड़ा फ्रीक्वेंसी मतलब जल्दी बना रहा हूँ ताकि ये बेसिक्स जो हैं वो हम जल्दी से कवर कर जाएं। इसके बाद जब हम थोड़ा सा आगे चलेंगे तो आगे चल के मैं आपको समय दूँगा कि जो भी एक्सरसाइज जो भी वीडियो में हम देखेंगे तो उसके लिए आपको समय मिल सके। तो उस समय थोड़ी सी फ्रीक्वेंसी जो है इस सीरीज़ के वीडियो को डालने की वो मैं थोड़ी सी कम कर दूँगा। But for the time being इसीलिए मैं वीडियोस जो है वो थोड़ी जल्दी डाल रहा हूँ, क्योंकि पिछला जो लेसन था, उम्मीद करता हूँ कि चार पाँच दिन में आपने सिंगल क्लियर होल बजाना स्टार्ट कर दिया होगा। और ये वाली एक्सरसाइज है, इसको भी ज़्यादा समय मेरे हिसाब से नहीं लगना चाहिए। अगर आप डेली थोड़ा सा टाइम भी डिवोट करते हैं तो गाना बजाने से पहले इन चीज़ों का आपको ज़रूर प्रैक्टिस करना है, मास्टरी करनी है। उसके बाद ही हम एडवांस्ड जो <clears throat> exercises हैं या जो गाने हैं, गीत हैं, तो वो भी बजाएँगे। आसान गीत भी बजाएँगे, मुश्किल गीत भी बजाएँगे, सब कुछ बजाएँगे, बट पहले एक बार आपने बेसिक जो है उसको अच्छे से रियाज करना है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आज का जो लेसन है उसका आप बहुत आराम से पेशेंस के साथ रियाज करेंगे, इसमें आप बिल्कुल मास्टरी करेंगे और फिर हम बढ़ेंगे अपने अगले वीडियो में और थोड़ी सी आगे वाली एक्सरसाइजेस की तरफ। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, यहीं पे अपने वीडियो को ख़त्म करता हूँ और अगले वीडियो में बहुत जल्दी ही मिलेंगे। तो तब तक के लिए friends, do take care of yourself and goodbye for now.